मैं कॉंग्रेस के वाल नमर 43 से पारसाथ प्रत्यासी हूँ और मैं यह मांग करता हूँ कि अतिक एहमत को भारत तरह दिया जाए अतिक भाई यह मर रहे अतिक भाई यह मर रहे लाह इलाला पुलिस कस्टेडी में मौत के घाट उतारे गए माफिया अतिक एहमत और उसके भाई अश्रफ की हत्या के बाद पुरा विपक्ष योगी सरकार पर हमलावर है विपक्ष पुलिस अभिरक्षा में हूँ इस दोरे हत्याकार को लेकर सियासी बयानबाजी लगातार कर रहा है जब यूपी निकाय चुनाओं में कॉंग्रेस के एक प्रत्याशी ने ऐसी डिमांड रख दी जिसे सुनकर सभी चक्रा गए कॉंग्रेस के पारस्ट प्रत्याशी राजकुमार उर्फ रज्जू भहिया ने माफिय अतिक एहमत को शहीत बता दिया इतना है नहीं कॉंग्रेस अम्मीद्वार ने अतिक एहमत को भारत रत्न दिये जाने की मांग कर डाली मैं यह मान करता हूं कि अतिक आहमत को भारत रत न दिया जाए और कि न उल्लायम उला है चलिका एक अतीक, कर दो नहीं नहीं प्राइब कर दो राज कुमार सेंगुर्फ रजु भाईया कांग्रेस पार्टी के पुराने नेता है इस बार निकाय चुनाओ में नगर निगम के बॉड नंबर 13 ले साउथ मलाका से कॉंग्रेस के उम्मीद्वार हैं रजु भाईया पहले विपार्षत का चुनाओ लड़ चुके हैं कॉंग्रेस उम्मीद्वार का विवादित बयान सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है उनके बयान के बाद जब कॉंग्रेस के नगर अध्यक्ष प्रदीप मिश्रान शुमन ने उन्हें रोका तब भी रजु भाईया नहीं रुके और अपना बयान देते चले गए